Subscribe कीजिए techno vikash चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Phone में हो रहे हैं ये पांच बदलाव तो जान लीजिए आपका Phone फटने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं विकास और आज के इस video में हम आपको कुछ ऐसे points बताने वाले हैं जिसे अगर आप नज़रअंदाज करते हैं तो हो सकता है आपका मोबाइल जो है वो ब्लास्ट कर जाए। अगर आप स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो आपको कुछ बातों का जो है वो खास ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि अगर आपकी बैटरी डाउन है तो आपको कॉल नहीं करना चाहिए। उसी तरीके से अगर आप गेम खेल रहे हैं या फिर कॉल कर रहे हैं तो उस समय आपका Phone जो है वो चार्ज में नहीं होना चाहिए। तो कुछ इसी तरीके के points हैं जो मैं आपको इस video में बताऊंगा। तो बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं आज का video और आपको बताते हैं। तो दोस्तों, पहले नंबर में आता है हमारा बैटरी का फूलना। अगर आपको लगता है कि आपके Phone की बैटरी फूल गई है या फिर Phone के बैक पैनल पर कोई उभार नजर आ रहा है तो सावधान हो जाइए। ऐसी स्थिति में बैटरी के फटने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। Phone को बार-बार गिरने से बचाएं। Phone बार-बार गिरने से भी बैटरी डैमेज होती है और उसके बाद उसमें आग लग सकती है, और ऐसे में अपने Phone का खास ख्याल रखें और उसे गिरने से बचाएं। गर्म जगह पर Phone को चार्ज न करें। Phone को हमेशा कम टेम्परेचर में ही चार्ज करें, क्योंकि चार्जिंग के दौरान Phone ऐसे ही थोड़ा गर्म हो जाता है। और फ्रिज के ऊपर तो कभी भी Phone को रखकर चार्ज न करें, क्योंकि ये बहुत ही डेंजरस है। इसलिए Phone को चार्जिंग के समय कमरे के तापमान पर ही रखें। मोबाइल पानी में गिरने पर मैकेनिक को दिखाएं। कई बार आपने भी देखा होगा कि किसी कारण से Phone पानी में गिर जाता है तो हम खुद ही मैकेनिक बन जाते हैं और उसे रिपेयरिंग करने लगते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। पानी में Phone गिरने के बाद Phone में कई सारी दिक्कतें आ सकती हैं, यहाँ तक कि बैटरी में शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। तो घर पर Phone जो है वो ना खोलें अगर पानी में गिर जाता है तो। तो I hope दोस्तों आपको इस video में जरूर कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिला होगा। अगर आपको इसमें से कोई भी पॉइंट अच्छा लगा तो प्लीज़ इस video को like कर दें, साथ ही साथ शेयर करें इस video को अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी इस बड़े हादसे से बच पाए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले video में इसी तरीके के कुछ लेटेस्ट अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.